आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं DHT के बारे में। हम जानेंगे DHT क्या होता है और ये हमारी बॉडी पर किस तरह से इफेक्ट डालता है और आप इसकी पहचान कैसे कर सकते हैं कि हमारा जो लेवल है इसका वो बढ़ा हुआ है या फिर नहीं। इसके लिए टेस्ट भी होता है, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। ये वैसे तो ये बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन यहाँ पे हम आपको शॉर्ट में बताने की कोशिश करेंगे जिससे आपको ये आसानी से समझ में आ जाए। देखिए, आप जानते हैं कि हमारी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन पाया जाता है जो कि एक मेल सेक्स हार्मोन है। तो क्या होता है, जो हमारा हमारे बॉडी में कोलेस्ट्रॉल होता है तो वो काफ़ी रिएक्शन के बाद हमारी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन का फॉर्मेशन करता है, जिनमें से हमारा डेली फाइव से एट परसेंट टेस्टोस्टेरोन DHT में कन्वर्ट हो जाता है। देखिए, हमारी बॉडी में एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम है फाइव अल्फा रिडक्टेज। इसका काम क्या होता है, ये टेस्टोस्टेरोन को DHT में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि डेली ये पाँच से आठ परसेंट टेस्टोस्टेरोन को DHT में कन्वर्ट कर देता है और मेनली ये प्रोसेस हमारी स्किन और लीवर में होता है। और देखिए, नॉर्मली हमारी बॉडी में डेली 200 से 300 माइक्रोग्राम DHT का फॉर्मेशन होता है जो कि हमारी बॉडी में डिपॉजिट हो जाता है। देखिए, नॉर्मली तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, यदि इसका अमाउंट नॉर्मल होता है तो हमारी बॉडी में इसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता है। लेकिन यदि इसका जो लेवल होता है वो बढ़ जाता है तो हमें काफ़ी सारे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो उन्हीं के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। पहले हम जान लेते हैं कि हमारी बॉडी में इसकी नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है या फिर कितनी होनी चाहिए। देखिए, फीमेल्स में दो कंडीशन होती है, यानी कि उनमें मेनोपॉज से पहले इसकी जो वैल्यू होती है वो 24 से लेके तीन सौ अड़सठ तक हो सकती है, ये नॉर्मल है। जबकि ऐसी महिलाएं जिनका मेनोपॉज हो चुका होता है उसमें इसकी वैल्यू 10 से 181 तक होनी चाहिए, जबकि मेल्स में इसकी वैल्यू 250 से 990 तक होनी चाहिए। ये इसकी नॉर्मल वैल्यू है। यदि किसी की बॉडी में इतनी वैल्यू पाई जाती है तो उसमें कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। अब हम ये जान लेते हैं कि यदि किसी का DHT का लेवल बढ़ जाता है तो उसमें क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे हमने तीन मेन सिम्टम्स लिए हैं जो कि देखने को मिलते हैं। तो उसमें पहला सिम्टम है acne is a symptom of high DHT, यानी कि ऐसे व्यक्तियों को जिनका DHT काफ़ी बढ़ जाता है उसमें काफ़ी एक्ने होना स्टार्ट हो जाते हैं, यानी कि उनके फेस पे काफ़ी पिंपल्स होना स्टार्ट हो जाते हैं। और यहाँ पे इसका दूसरा सिम्टम है रिसीडिंग हेयर लाइन। तो इसमें क्या होता है, जो हमारी हेयर लाइन होती है वो पीछे जाने लगती है, यानी कि यहाँ से हमारा Hair loss होना स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद hair loss at the temples and on the crown are symptoms of high DHT, यानी कि ऐसे लोग जिनका DHT लेवल काफ़ी बढ़ जाता है तो उनके क्राउन एरिया से, यानी कि ये इस जगह से और उनके फ्रंटल एरिया से Hair loss होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये कुछ सिम्टम है जो कि DHT का लेवल बढ़ जाने पर देखने को मिलते हैं। तो हम जान लेते हैं कि ऐसा क्यों होता है। जब हमारी बॉडी में DHT का लेवल अननेसेसरी बढ़ जाता है तो ये हमारी बॉडी के सुपरफिशियल सरफेस पर डिपॉजिट हो जाता है। उसी तरह से हमारे हेयर फॉलिकल्स के एंड पर भी जमा हो जाता है, जिससे हमारे हेयर फॉलिकल्स को या हमारे बालों को न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते और वो धीरे-धीरे से पतले होने स्टार्ट हो जाते हैं और आखिर में आके वो गिर जाते हैं, जिसे हम Hair loss कहते हैं।
और देखिए जो DHT बढ़ जाने के कारण Hair loss होता है वो एक पैटर्न में होता है, इसलिए हम इसे मेल पैटर्न बैल्डनेस कहते हैं। तो यहाँ पे हमने इसकी कुछ इमेजेस लगाई हुई हैं, ये सभी मेल पैटर्न बैल्डनेस की हैं। तो यहाँ पे इनकी ग्रेड भी दी हुई है, जैसे कि ये फर्स्ट ग्रेड है, then second, then third, then fourth, then fifth, then six, then seven. और देखिए बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि आपका जो Hair loss हो रहा है वो DHT के बढ़ जाने के कारण ही हो रहा हो। Hair loss के कई सारे कारण हो सकते हैं, तो इसके कौन-कौन से कारण होते हैं वो भी हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे इसका पहला कारण है थायराइड हार्मोन हाई और लो। तो यदि किसी का थायराइड हार्मोन बढ़ जाता है या फिर कम हो जाता है तब भी उसे Hair loss हो सकता है। इसके अलावा यदि किसी की डाइट में प्रोटीन की कमी होती है या फिर आयरन की कमी होती है तो भी उसे Hair loss हो सकता है। और यदि आपके पेट में एसिड का, अ, सिक्रेशन कम हो रहा है या एसिड कम बन रहा है तब भी, अ, Hair loss हो सकता है। इसके अलावा यदि कोई ज़्यादा स्ट्रेस लेता है तब भी उसे Hair loss, अ, जैसी समस्या हो सकती है और ये ऑटो इम्यून डिसीज़ के कारण भी हो सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आपका जो Hair loss हो रहा है वो DHT के कारण ही हो रहा हो। तो DHT भी इसका एक कारण हो सकता है, लेकिन आपको इससे पहले जानना ज़रूरी है कि आपके जो Hair loss हो रहा है उसका मुख्य कारण क्या है। लास्ट में हम ये भी जान लेते हैं कि ये टेस्ट कैसे होता है और इसकी रिपोर्ट हम कैसे देखते हैं। देखिए इस टेस्ट का नाम होता है five alpha dihydrotestosterone serum. Serum means यानी कि ये टेस्ट हमारे ब्लड से लिया जाता है, यानी कि इसका सैंपल हमारे ब्लड से लिया जाता है जिसमें इसका लेवल देखा जाता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है जो ये पेशेंट है इसका यहाँ पे लेवल आया है 471। तो ये बिल्कुल नॉर्मल है क्योंकि इसकी नॉर्मल रेंज होती है 250 से 990 के बीच में होती है। तो इस तरह से टेस्ट भी कराया जाता है इसका लेवल जानने के लिए। देखिए ये टेस्ट काफ़ी महंगा होता है, इसलिए यदि आपके बाल टूट रहे हैं या फिर आपका Hair loss हो रहा है तो आपको पहले ये जानना जरूरी है कि आपका Hair loss किस वजह से हो रहा है। और यदि आपकी डाइट में प्रोटीन या विटामिन की कमी है या फिर आयरन की कमी है तो पहले आपको उसको पूरा करना चाहिए। यदि उन्हें लेने के बाद भी आपके बाल, आ, झड़ना बंद नहीं होते हैं तो आपको लास्ट में ये टेस्ट कराना चाहिए, जिससे आप जान सकें कि आपका DHT level कितना है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। Thank you very much.